हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है बेस्ट इन मार्केट के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप चाहो तो हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार याद से चेक कर सकते हो। मैंने दो दिन पहले TATA ELXSI के ऊपर वीडियो बनाई थी। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे tata motors को, लेकिन TATA ELXSI के ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करना तो बनता है, क्योंकि एक दिन के अंदर इस स्टॉक में आपका टारगेट हिट हो गया है और मेरे बताए हुए लेवल्स पे। अब एग्जैक्टली अगर इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपको कहाँ पर बाई करना है, छाछठ सौ रुपये के आसपास में बाई करना है और टारगेट मैंने आपको बताया था कि आपको बुक करना है seventy nine hundred two rupees के पास में। इसका लॉजिक भी मैंने आपको समझाया था, विद प्रॉपर स्टॉप लॉस भी बताया था और कहाँ पर आपको नीचे के लेवल पर एवरेज करना है ये सारी चीज़ें भी बताई थी। अगर अब हम लोग TATA ELXSI के चार्ट को देखते हैं तो यहाँ पर आप देखो जो मैंने आपको बाइंग लेवल बताया था वो कहाँ पर बताया था, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के पास में। ये वाला लेवल है। यहाँ पर जैसे ही आपका TATA ELXSI का प्राइस स्लिप हुआ था यहाँ पर आपका बाई हो गया होता और मैंने आपको टारगेट जो बताया था वो बताया था seventy nine hundred two rupees का। बहुत क्लियरली आप जाके वापस से वीडियो को चेक कर सकते हो। और आज के दिन का जो हाई लगा है वो आपको यहाँ पर क्लियरली देखने को मिल रहा होगा, आठ हज़ार रुपये का देखने को मिला है। एक दिन के अंदर आपका टारगेट अचीव हो गया है। अब यहाँ पर ये हेड एंड शोल्डर का पैटर्न आपको देखने को मिल रहा होगा। ये पैटर्न भी मैंने आपको विथ लॉजिक बताया था कि ये टारगेट हम लोग क्यों एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं और कैसे एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। आप अगर वीडियो को एंड तक देखते हो तो देखो क्लियरली मैंने आपको बताया था कि सेवेंटी नाइन हंड्रेड का टारगेट हम लोग क्यों एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। और इसीलिए मैं कहता हूं कि मेरी वीडियोस को आप एंड तक देखो। एंड तक देखोगे तो प्रॉपर लॉजिक समझ में आएगा कैसे हम लोग ट्रेड करते हैं, कहां पर एंट्री लेते हैं, स्टॉप लॉस लेते हैं। तो अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आप में से कई लोग काफ़ी अच्छे अच्छे ईमेल्स भी हमारे साथ शेयर करते हैं, मुझे पढ़ के काफ़ी अच्छा लगता है और आपके काफ़ी मोटिवेटिंग कमेंट्स पढ़ के भी मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो इस तरह का प्यार और सपोर्ट हमेशा बनाए रखिएगा। अब हम लोग डायरेक्टली आ जाते हैं tata motors के चार्ट के ऊपर। अब tata motors के चार्ट पर दोस्तों आज के दिन हमने काफ़ी शानदार तेज़ी देखी। ऑलमोस्ट ये स्टॉक दस, ग्यारह, बारह परसेंट तक भागते हुए आपको देखने को मिला था। अब अगर मैं अपना पर्सनल व्यू बताऊं इस स्टॉक से रिलेटेड तो मैं ऐसा सोच रहा था कि अगर ये स्टॉक मुझे थ्री सिक्सटी रुपीज़ के आसपास में देखने को मिलता तब मैं यहाँ पर और क्वांटिटी ऐड करने के बारे में प्लान करता। ऑलरेडी मेरे पास tata motors है, काफ़ी नीचे के लेवल से लिया हुआ है, लेकिन इतना अच्छा करेक्शन काफ़ी सही समय होता है आपको अपने पोर्टफोलियो में बढ़िया स्टॉक्स की क्वांटिटी ऐड करने के लिए। लेकिन अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो जो tata motors में लो लगा है वो three hundred sixty six point twenty rupees का लगते हुए आपको देखने को मिला है। तो यहाँ पर मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि जो मेरा टारगेट था, मतलब मेरा जो एम था थ्री सिक्सटी रुपीज़ के पास से मैं बाई करता इस स्टॉक को, वो थोड़ा सा मिस हो गया है एक्चुअली, क्योंकि छः रुपये से ही मिस हो गया है। तो इन छोटी छोटी चीज़ों को आपको बहुत ज़्यादा माइंड करके नहीं चलना है। कंपनी काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न्स बना करके दे रही है ऑलरेडी, कंपनी के फंडामेंटल्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन मार्केट में जो करेक्शन आ रहा है उसकी वजह से कंपनी में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन अब यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर देख रहे होगे कि थ्री सिक्सटी रुपीज़ का लेवल मैंने मार करके रखा हुआ है, तो क्या ये लेवल अभी वेस्ट हो गया? नहीं।
अब आप फिर से समझने की कोशिश करो, यहाँ पर आज के दिन मतलब कल के दिन से लेकर के आज के दिन का अगर हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो आपको ये स्टॉक 366 रुपीज़ से डायरेक्टली 420 रुपीज़ पर जाते हुए देखने को मिला है। ऑलमोस्ट 12 से 13 परसेंट की तेज़ी आज के दिन इस स्टॉक में हमें देखने को मिली थी और उसके बाद मार्केट में जब सडन फॉल आया है लास्ट के कुछ घंटों में, वहाँ पर आप देख सकते हो चार सौ बीस रुपये से स्टॉक की जो आज की क्लोजिंग हुई है वो चार सौ चार रुपये पे हुई है। अब आज की क्लोजिंग ओपनिंग इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, एक चीज़ ध्यान रखिएगा। अब सिंपल एक चीज़ ये समझ लीजिए, सपोज आपने ऊपर के लेवल पर कहीं बाई करके रखा हुआ है और आप अभी tata motors में ये कंफ्यूज हैं कि आपको कहाँ पर बाई करना है, तो बहुत क्लियरली मैं फिर से आपको बता रहा हूँ कि थ्री सिक्सटी रुपीज़ के लेवल को मार्क करके रख लीजिए। इन केस अगर ये स्टॉक किसी भी वजह से, आज आपने देखा है कि मार्केट में प्रेशर था, लास्ट के कुछ आवर्स में निफ्टी में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई, इवन निफ्टी जहाँ सुबह डेढ़ परसेंट ऊपर था वहाँ निफ्टी ने नेगेटिव में क्लोजिंग दी है। तो इसका मतलब ये है कि मार्केट में वीकनेस है और ये वीकनेस अभी और कंटिन्यू रहेगी। तो ये जो सडन पुल बैक आपको देखने को मिला है, ये हो सकता है न्यूज़ बेस्ड या शॉर्ट टर्म की तेज़ी देखने को मिल रही हो। आपको पता ही है कि tata motors के अभी हाल में ही रिजल्ट्स आए हैं और रिजल्ट्स काफ़ी शानदार हैं। काफ़ी शानदार है का मतलब ये है कि लॉस में तो है ही कंपनी, लेकिन जो लॉसेस हैं वो सात हज़ार करोड़ से केवल और केवल एक हज़ार करोड़ के लॉसेस पे कंपनी आ गई है। तो इससे ये समझ में आता है कि कंपनी का रिजल्ट आने वाले समय में पॉजिटिव भी हो सकता है और यही सारी चीज़ें निवेशकों के लिए काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाती हैं, जिस वजह से आज के दिन आपने इसमें सडन तेज़ी देखने को पाई है। अब ये तेज़ी इसी तरह से कंटिन्यू रहेगी या नहीं रहेगी ये कह पाना बहुत मुश्किल है। कोई भी इंसान ये नहीं कह सकता क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा बनी हुई है। एफ आईज जिस तरह से सेलिंग कर रहे हैं, हो सकता है कि वो इस स्टॉक को वापस से थ्री सिक्सटी रुपीज़ के लेवल पर ला करके गिरा दे। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जिन लोगों ने इस रैली को मिस कर दिया है उनके लिए बेस्ट बाइंग लेवल हमारा फिर से थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का ही होने वाला है। नीचे के लेवल पर आपको मिलेगा, तब आप यहाँ पर बाई करके चलना। अदरवाइज़ अगर यहाँ पर बीच में कहीं घूम रहा है ये स्टॉक, बिल्कुल भी बाइंग के बारे में प्लान मत करना, बीच के लेवल में आप ट्रैप हो जाओगे। अब ये एक तरह से ट्रैप जोन है, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी ट्रैप नहीं होना है। आपको जो एंट्री बनानी है इस स्टॉक में, या तो आप थ्री सिक्सटी रुपीज़ के आसपास बनाना एंट्री, या तो फिर अगर ये स्टॉक आपको फोर फोर्टी सेवन रुपीज़ के ऊपर निकलता हुआ दिखाई दे, मतलब साढ़े चार सौ रुपये के ऊपर अगर आपको ये स्टॉक सस्टेन करता हुआ दिखाई देता है, तब आप इस स्टॉक में एक फ्रेश एंट्री बना करके चल सकते हो। अब ये चीज़ बहुत ध्यान से समझ लो कि 447 का लेवल हमारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट लेवल होने वाला है, क्योंकि 447 के ऊपर निकलते ही इस स्टॉक में जो हम लोग टारगेट एक्सपेक्ट करना स्टार्ट करेंगे वो सबसे पहला टारगेट हम लोग सीधे सीधे 520 रुपीज़ के आसपास का एक्सपेक्ट करके चलने वाले हैं। 447 के बाद पहला टारगेट 520 का and second most important target जो ये हमारा रेजिस्टेंस है 536 रुपीज़ का, इसको आप निगलेक्ट नहीं कर सकते हो, क्योंकि इस लेवल पर आप कंटिन्यूअसली देख रहे हो स्टॉक ने एक बार, दो बार, यहाँ पर तीन बार तीन बार अटेम्प्ट किया है इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की, लेकिन फेल हो गया। और फेल होने के बाद अभी आप देख रहे हो कि स्टॉक 536 से गिर करके 366 रुपीज़ तक आ चुका है। वैसे आज इसने अच्छी खासी रिकवरी दिखा दी है, लेकिन फिर भी अगर आपको कभी भी कभी भी यहाँ से अगर मौका मिलता है, जैसे अगर एफ I की सेलिंग कंटिन्यू रहती है, तो अगर किसी भी वजह से ये जो गेन आज हमें देखने को मिला है, अगर ये गेन्स हमें कूल ऑफ होते हुए देखने को मिलता है, तो आपके लिए जो बेस्ट बाइंग लेवल होने वाला है या बेस्ट एवरेजिंग लेवल भी होने वाला है, काफ़ी लोग एवरेज करने के बारे में प्लान करेंगे, तो जो बेस्ट एवरेजिंग लेवल होगा वो थ्री सिक्सटी रुपीज़ का ही होगा अगर ये स्टॉक नीचे आता है तब। लेकिन अगर मार्केट का जो ट्रेंड है वो चेंज होता है, जो सेंटीमेंट्स है वो चेंज होते हैं, तब आपके लिए जो बेस्ट बाइंग और बेस्ट एवरेजिंग लेवल होगा वो होगा फोर हंड्रेड फोर्टी सेवन रुपीज़ का। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ये तो क्लियरली समझ में आ गया कि ऊपर के लेवल पर आपको 447 क्रॉस होने के बाद ही एंट्री बनानी है और नीचे के लेवल पे आपको तीन सौ साठ रुपये पर एवरेज या बाइंग ऑर्डर प्लेस करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये निकल के आती है कि हमें अपने स्टॉप लॉसेस कहाँ लगा करके रखने हैं। देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टॉप लॉस लगाना। आप चाहे शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करो, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करो, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगा करके रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि स्टॉप लॉस हम लोग उस जगह पर लगाते हैं जहाँ पर सपोर्ट होता है, और सपोर्ट जब ब्रेक होता है ना तब आप नीचे के लेवल्स पर बस एवरेज करते रह जाओगे। आपको फिर वेट करना पड़ेगा कि सबसे लोएस्ट लेवल पर आप कोशिश करके एवरेज करो, तब आपकी जो बाइंग प्राइस है उसको आप रिड्यूस कर पाओ, और इस चक्कर में आपका बहुत ज़्यादा कैपिटल एक ही स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट हो जाता है। इसीलिए इससे बेटर होता है कि आप छोटा सा स्टॉप लॉस दे करके मार्केट से एग्जिट कर दो, और नीचे के लेवल्स पर जब बहुत ज़्यादा नीचे स्टॉक आपको मिले तब आप डायरेक्टली एंट्री कर लो, जिससे आपको रिकवर करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉप लॉस की। तो आपने अगर तीन सौ साठ रुपये पर एंट्री बनाई है तो आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो केवल और केवल तीन सौ बाईस रुपये का होना चाहिए। बहुत ध्यान से नोट करके रख लीजिए, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू रुपीज़ का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए अगर आपने एंट्री बनाई है थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर तब। अदरवाइज़ अगर आप ऊपर के लेवल्स पर एंट्री बना रहे हो तब भी एक चीज़ ध्यान से नोट करके रखना कि अगर मार्केट 447, 448, 450 क्रॉस कर जाता है और आप तब एंट्री बना रहे हो, तब आपको एक चीज़ ये ध्यान रखनी है कि जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वो आज का हाई जो हमारा है 420 का, वो हमारा स्टॉप लॉस होने वाला है। मतलब अगर आपने 447 पे एंट्री बनाई है तब आपके लिए जो स्टॉप लॉस होने वाला है वो होने वाला है 420 रुपीज़ का। बहुत स्ट्रिक्टली इन दोनों ही स्टॉप लॉसेस को मान करके चलिएगा, क्योंकि अदरवाइज़ अगर इसके नीचे वापस से आपको मार्केट स्लिप होते हुए देखने को मिलता है तो मार्केट में आपको tata motors में ये जो आपको स्विंग लो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसकी जगह एक और नया स्विंग लो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप सपोज देखो, अब समझने की कोशिश करो कि अगर आप फोर ट्वेंटी रुपीज़ पर यहाँ पर स्टॉप लॉस दे करके निकल जाते हो तो यहाँ पर 420 से ये मार्केट हमें वापस से 360 रुपीज़ तक जाते हुए देखने को मिलता। तो यहाँ पर आप कितने पॉइंट सेव कर रहे हो? टोटल 60 पॉइंट्स आप सेव कर रहे हो। 60 पॉइंट्स का वेस्टेज आप यहाँ पर सेव कर लोगे अगर आप स्टॉप लॉस दे करके मार्केट को चले जाओगे। अदरवाइज अगर आप 60 पॉइंट्स यहाँ पर वेस्ट नहीं करना चाहते तब कोई बात नहीं, आप स्टॉप लॉस हटा दो, नीचे के लेवल्स पर यहाँ पर बाई कर लेना। लेकिन सपोज़ यहाँ पर दिक्कत तब हो जाती है कि मार्केट अगर यहाँ से और नीचे जाना स्टार्ट कर दे और नीचे के लेवल पे आपका जो स्टॉप लॉस है अगर उसको भी हिट करके और नीचे जाना स्टार्ट कर दे तब तब आपका बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। उसी बड़े लॉस से बचने के लिए हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर हम लोग बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस दिए थर्टी पॉइंट्स का, यहाँ हमने थर्टी पॉइंट्स लूज़ कर दिए। सपोज़ अगर वर्स्ट केस होता है तो हम लोग थर्टी पॉइंट्स यहाँ पर लूज़ कर दिए। अगर हमने यहाँ पर 360 पे बाई किया और 322 का स्टॉप लॉस लगा दिया तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि हमने 40 पॉइंट्स लूज़ किए, ठीक है। यहाँ पर हमने कितने पॉइंट्स लूज़ किए? 40 पॉइंट्स लूज़ किए। तो आपने कितना, यहाँ पर भी आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, यहाँ पर भी आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। वर्स्ट केस की बात कर रहा हूँ, समझने की कोशिश करना, स्टॉप लॉस का क्या इंपॉर्टेंस है ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अब आपका टोटल कितना हो गया, 447 से 420 का आपका जो स्टॉप लॉस लगा है, यहाँ पर आपने कितने पॉइंट्स मिस किए हैं, यहाँ पर आपने 30 पॉइंट्स को लूज़ किया है और यहाँ पर आपने कितने पॉइंट्स को लूज़ किया है, 40 पॉइंट्स को। अगर आपके स्टॉप लॉस हिट हो रहे हैं तो टोटल आपने कितने पॉइंट्स मिस किए, 70 पॉइंट्स आपने इस स्टॉक के अंदर मिस कर दिए टोटल, ठीक है। अब यहाँ पर समझने की कोशिश करो, सपोज आपने 420 रुपये पर एक स्टॉप लॉस लगा करके रखा था, 447 रुपीज़ पे एंट्री बनाई थी, 450 मान लेता हूँ, तो 450 रुपये पर अगर आपने एंट्री बनाई है और यहाँ से आप स्लिप होते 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 नीचे आ रहे हो और आपने उल्टा यहाँ पर एवरेजिंग कर ली, सपोज 360 आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, तो 360 में मान लेता हूँ, 360 रुपीज़ पे आपने एवरेजिंग कर ली, तो यहाँ से तो पहले ही आपके कितने पॉइंट्स लूज़ हो गए ये देखो, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपके 90 पॉइंट्स तो एक ही बार में आपके लूज़ हो चुके हैं। अब आप सोच रहे हो यहाँ पर कि एवरेज कर लेते हैं, चलो भाई ठीक है आपने एवरेज कर लिया, तो 450 360 इसका एवरेजिंग अगर आप कर लेते हो तो आपको जो एवरेजिंग पॉइंट होगा वो 450 से रिड्यूस होकर के हो जाएगा 405 रुपये का एग्जैक्टली, ठीक है। 405 रुपये पर आपने एवरेज कर लिया। यहाँ पर क्वांटिटी आपकी बढ़ गई है, ये भी ध्यान रखिएगा, क्वांटिटी आपकी बढ़ गई है, अब डबल हो गई है क्वांटिटी। अब यहाँ से अगर आप एक पॉइंट भी नीचे जाते हो तो रियल में अब वो आप दो पॉइंट नीचे जा रहे होगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर 405 रुपये पर आपका पोजीशन बना है, ठीक है, 405 की एवरेजिंग है, और इसके बाद अगर आप यहाँ पर और 40 पॉइंट नीचे दे देते हो, यहाँ पर ध्यान से समझो, 40 पॉइंट आप अगर और दे देते हो तो इसका मतलब ये हो गया कि टोटल यहाँ से 405 रुपये से लेकर के अगर आपने 40 पॉइंट और नीचे के, इसके नीचे के हैं, मतलब 322 ट्वेंटी टू रुपीज़ तक आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तब आपको जो कैलकुलेशन है वो कितना हो गया, 405 से 322, मतलब 80 पॉइंट्स यहाँ पर ऐसे क्लियर आपको दिखाई दे रहे होंगे, 80 पॉइंट्स यहाँ पर ऐसे डायरेक्टली चले गए, लेकिन क्वांटिटी आपकी क्या हो गई थी, डबल हो गई थी। तो इसका मतलब 80 पॉइंट्स इंटू 2 कितने पॉइंट्स आपने लूज़ किए, 160 पॉइंट्स आपने लूज़ किए हैं। क्लियरली अब कैलकुलेशन आपको समझ में आ रही होगी कि स्टॉप लॉस का क्या इंपॉर्टेंस है। ऐसे मेरे दोस्त आप कितना पॉइंट्स लूज़ कर रहे थे, केवल और केवल 70 पॉइंट्स आप लूज़ कर रहे थे स्टॉप लॉस लगाने की वजह से। लेकिन यहाँ पर अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाते हो और नीचे के लेवल्स पर एवरेज करते चले जाते हो तो आप कितने पॉइंट्स लूज़ कर दे रहे हो, 160 पॉइंट्स लूज़ कर रहे हो। तो इसलिए मैं इसीलिए अपनी हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि स्टॉप लॉस लगाया करो लॉन्ग टर्म के लिए चाहे शॉर्ट टर्म के लिए, आपको स्टॉप लॉस लगा करके ही ट्रेड करना चाहिए। I hope इस वीडियो में बताई गई चीज़ें आपको बहुत क्लियरली समझ में आई होंगी। अगर समझ में आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी इन्फॉर्मेशनल वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।